Hello, good morning students, welcome to my channel Panacea of English. आज हम क्लास टेंथ का chapter number three two stories about flying लेके आए हैं, जिसमें फर्स्ट स्टोरी है his first flight, जो कि लियाम ओ फ्लर्टी ने लिखी है। इसके बारे में देखिए, before you read, before you read में पढ़ते हैं कि सिंस द अर्लीस्ट टाइम्स, पुराने समय से humans have dreamed of conquering the skies. जो ह्यूमंस थे, मानव थे, वो हैव ड्रीम्ड, सपने देख चुके हैं, ऑफ कॉन्करिंग, जीतने के, द स्काईज, आसमान को, आकाश को। यानी बहुत से लोग हुए हैं जिन्होंने, जिनके सपने थे कि हम आकाश में जाएं, उनको जीतें। Here are two stories about flying. यहाँ flying के बारे में, उड़ने के बारे में दो स्टोरीज़ हैं। पहली स्टोरीज़ है a young seagull is afraid to fly. एक छोटा सा समुद्री पक्षी इज़ एफ्रेड, डरा हुआ है, टू फ्लाई, उड़ने से। How does he conquer his fear, कैसे वो अपने फियर को, अपने डर को जीतता है। और सेकंड स्टोरी में है एक pilot is lost in storm clouds. एक पायलट खो जाता है घने बादलों में, तूफानी बादलों में, स्टॉर्म माने तूफानी। डज ही अराइव सेफ, क्या वो अपने घर सेफ पहुंचता है, और अगर पहुंचता है तो हु हेल्प्स हिम, उसकी मदद कौन करता है। तो यहाँ दो स्टोरीज़ हैं। पहली स्टोरीज़ यंग सीगुल की है और दूसरी स्टोरी जो है वो एक पायलट की है जो कि बादलों में, घने बादलों में, तूफानी बादलों में खो जाता है। चलिए अब देखते हैं first story, his first flight, उसकी पहली उड़ान। The young seagull was alone on his ledge. छोटा सा समुद्री पक्षी अकेला था अपनी लेज पर। लेज माने होता है एक क्लिफ, चट्टान, अपनी चट्टान पर। His two brothers and sisters, sister had already flown away the day before. उसके दोनों भाई और उसकी बहन हैड ऑलरेडी, वो पहले से ही फ्लोन अवे, उड़ चुके थे, द डे बिफोर, एक दिन पहले। He had been afraid to fly, लेकिन वो उड़ने से काफ़ी डरा हुआ था। कौन? यंग सीगुल। विद दैम, अपने भाई बहनों के साथ। भाई बहन तो उड़ गए लेकिन वो डर रहा था। लेकिन समहाउ, कैसे भी करके, when he had taken a little run, जब उसने एक थोड़ा सा रन लिया, थोड़ा सा आगे की तरफ बढ़ा, फॉरवर्ड, फॉरवर्ड माने आगे की ओर, to the brink of the ledge, brink माने किनारा, चट्टान के किनारे की तरफ, and attempted to flap his wings, और उसने अटेम्प्ट, अटेम्प्ट माने ट्राइड, प्रयास करना, उसने प्रयास किया टू फ्लैप, फड़फड़ाने का, हिज विंग्स, अपने पंखों को, लेकिन ही बिकेम अफ्रेड, वो डर गया। The great expanse of sea stretched down beneath, क्योंकि नीचे की ओर जो, अ, सी था, समुद्र था, उसका बहुत ज़्यादा फैलाव था। And it was such a long way down, और वो काफ़ी नीचे तक गया था, माइल्स डाउन, काफ़ी नीचे मीलों तक। ही फेल्ट सर्टेन, तभी सीगुल <coughs> तभी सीगुल को महसूस हुआ कि his wings would never support him, कि उसके जो पंख हैं वो उसको कभी सपोर्ट नहीं करेंगे। So he bent his head, उसने अपने सर को झुकाया, and ran away back to the little hole under the ledge, और वापस चला गया एक छोटे से छेद में जो चट्टान के नीचे था। Where he slept at night, जहाँ अक्सर वो रात को सोया करता था। Even when each of his brothers and his little sister, यहाँ तक कि उसके दोनों भाई और उसकी छोटी बहन, whose wings were far shorter, जिनके पंख काफ़ी ज़्यादा छोटे थे, then his own, उस सीगुल के पंख से, यानी सीगुल के पंख काफ़ी बड़े थे उन तीनों से, रैन टू the brink, लेकिन फिर भी उनके भाई और बहन किनारे की तरफ गए, फ्लैप्ड देयर विंग्स, अपने पंखों को फड़फड़ाया, एंड फ्लू अवे, और उड़ गए। लेकिन यंग सीगुल डर रहा था। He failed to muster up courage, young seagull fail रहा, असफल रहा, मस्टर अप इकट्ठा करने में, जुटाने में, करेज अपने साहस को, टू टेक that plunge उस उड़ान को भरने के लिए, which appear to him so desperate, जिसके लिए वो काफ़ी उत्सुक सा दिख रहा था। His father and mother had come around, तभी उसके पिताजी और उसकी माँ उसके चारों तरफ आए। तो इस यहाँ तक इस पेज में क्या है बेटा, आपने देखा कि यंग सीगुल के भाई और बहन वो तो उड़ चुके हैं, लेकिन यंग सीगुल जो है वो चट्टान के किनारे पर खड़ा हुआ है और बार-बार आगे की तरफ जाता है, लेकिन वो डर रहा है उड़ने से, इसलिए वो डर के डर के मारे कहाँ चला जाता है, वापस से अपनी जगह पर चला जाता है उस चट्टान की जहाँ वो अक्सर रात को सोया करता था। और उसको महसूस होता है कि अब वो उड़ नहीं पाएगा, उसके विंग्स उसको सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। तभी क्या होता है कि his father and mother had come around, उसके माता पिता उसके चारों तरफ आते हैं और कॉलिंग टू हिम श्रिली, उसको चीख कर, श्रिली माने चीखना, चीख कर बुलाते हैं। अपब्रेडिंग हिम, अपब्रेडिंग माने होता है स्कॉल्डिंग, डांटना, उसको डांटते हैं। थ्रेटनिंग हिम, थ्रेट माने धमकी देना, उसको धमकी देते हैं। To let him starve on his ledge, कि तू भूखा मर जाएगा, स्टार्व माने भूखा मर जाएगा, ऑन his लेज अपनी इस चट्टान पर, अनलेस ही फ्लू अवे, अगर वो नहीं उड़ा तो। But for the life of him he could not move, लेकिन वो अपनी जिन-, अपनी लाइफ बचाने के लिए भी उड़ नहीं सका, मूव नहीं कर सका। That was twenty four hours ago, ये बात चौबीस घंटे पहले की है। Since then nobody had come near him, तब से उसके पास कोई भी नहीं आया। The day before, एक दिन पहले, ऑल डे लॉन्ग, पूरे दिन, he had raised watched his parents, वो अपने माता पिता को देखता रहा, flying उड़ते हुए, about with his brothers and sister, मतलब उसके माता पिता उसके जो भाई बहन उड़ चुके थे उनके साथ लगातार उड़ रहे थे।
तो माता पिता साथ में उड़ रहे थे and perfecting them in the art of flight, और उन तीनों को उड़ने की कला में परफेक्ट बना रहे थे। Teaching them how to skim the waves, उनको सिखा रहे थे कि कैसे वेव्स को, धाराओं को स्किम करना है। स्किम का मतलब होता है हल्के से उसके ऊपर उड़ना है, हवाओं को काटना है। And how to dive for fish, और कैसे मछली के लिए डाइव लगानी है, छलांग लगानी है। He had in fact seen his older brother, यहाँ तक कि सीगुल ने अपने भाई को देखा, to catch the first herring, उसके भाई ने पहली हेरिंग फिश पकड़ी। हेरिंग होता है बेटा एक सॉफ्ट सॉफ्ट स्किन या सॉफ्ट फाइंड सी फिश, एक बहुत ही कोमल त्वचा वाली अच्छी सी समुद्री पक्षी। तो उसने अपने भाई को देखा पकड़ते हुए, एंड डिवोर इट, और उसको निगलते हुए, डिवोर माने निगलना, स्टैंडिंग ऑन अ रॉक, एक पत्थर पे खड़े होके। वाइल जबकि his parents circled around raising a proud cackle, और तभी उसके माता पिता उस जो हेरिंग मछली खा रहा है उसके चारों तरफ खड़े होके प्राउड से गर्व के मारे कैकल कर रहे हैं, किलकारियाँ चिल्ला रहे हैं। And all the morning the whole family had walked about on the big plateau midway down the opposite, और पूरे दिन, पूरी सुबह पूरी फैमिली वॉक करती रही उस बड़े से पठार पर, और सामने वाली, ऑपोजिट माने यहाँ क्या है, सामने वाली, सामने वाली चट्टान पर घूमती रही, और टॉन्टिंग हिम, उस सी गुल को ताने मारते रही, विद his cowardice, cowardice माने होता है डरपोक, उसको डरपोक बोलते बोलते उसको ताने मारती रही। The sun was now ascending the sky, जो सूरज है वो अब स्काई में, आसमान में ऊपर की तरफ जा रहा है, और blazing on his ledge that face the south, और वो उस चट्टान की तरफ ब्लेजिंग हो रहा है, उसकी रोशनी पड़ रही है, दैट फेस द साउथ, जिसका चेहरा साउथ की दक्षिण की तरफ है। ही फेल्ट, उसको महसूस होता है सीगुल को, द हीट, गर्मी लगने लगती है, और बिकॉज क्योंकि he had not eaten since the previous nightfall, क्योंकि उसने पिछली रात से कुछ भी नहीं खाया। He stepped slowly out to the brink of the ledge, वो धीमे धीमे अपने कदमों को बढ़ाता है और चट्टान के किनारे तक रखता है। And standing on one leg, और एक पैर पर खड़े होकर, with the other leg hidden, दूसरे को छिपाकर, अंडर his wing, पंख के अंदर, ही क्लोज्ड वन आई, अपनी एक आंख बंद करता है, देन द अदर, उसके बाद दूसरी आंख बंद करता है, and pretended to be falling asleep, और ऐसा दिखावा करता है, प्रिटेंड माने दिखावा करना कि उसको नींद सी आ रही है, वो गिरने वाला है। स्टिल, लेकिन फिर भी, they took no notice of him, उसके माता पिता उसकी तरफ बिल्कुल भी गौर नहीं करते। <clears throat> He saw his two brothers and his sister lying on the plateau. वो देखता है कि उसके दोनों भाई और उसकी बहन उस प्लेटू पर, उस पठार पर लेटे हुए हैं, डोजिंग, उबासी ले रहे हैं, विद their hats, अपने सर को संक इनटू their necks, अपनी गर्दन के अंदर रखकर। His father was preening the feathers, उसके जो पिताजी हैं वो अपने फीदर्स को, पंखों को मैनेज कर रहे हैं, व्यवस्थित कर रहे हैं, ऑन his white back, अपनी सफ़ेद पीठ पर। <clears throat> आगे देखिए, Only his mother was looking at him, सिर्फ उसकी माँ है जो उसकी तरफ देख रही हैं। She was standing on a little high hump on the plateau, वो एक ऊंचे से पहाड़ पर खड़ी हुई हैं। Her white breast thrust forward, उनकी जो सफ़ेद छाती है वो आगे की तरफ दिख रही है। Now and again, और बार बार, she tore at a piece, tear की सेकेंड फॉर्म फाड़ना तोड़ना, वो एक पीस, एक टुकड़े को तोड़ती हैं, ऑफ फिश, मछली का, that lay at her feet, जो कि उनके पैर के नीचे पड़ा हुआ है। Then scraped each side of her beak, फिर वो अपनी चोंच की प्रत्येक साइड को घिसती हैं, ऑन the rock, पत्थर पे। The sight of the food, और जो वो खाने का दृश्य है जो उसकी माँ बार बार दिखा रही है अपने बच्चे को, मैडन्ड हिम, वो उसको पागल बना देता है। How he loved to tear food that way, अब वो अपने मन ही मन में सोच रहा है कि उसको कितना अच्छा लगता था फूड को ऐसे तोड़ना इस तरीके से, और स्क्रैपिंग his beak, अपने चोंच को ऐसे घिसना, now and again, बार बार, किसके लिए, टू वेट it, wait माने शार्पन, उसकी धार तेज करने के लिए। गा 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 he cried begging her to bring him some food. अब वो बेटा, जैसे कि अपन, आपने देखा होगा गाय वगैरह माँ माँ चिल्लाती हैं, ऐसे ही वो अपनी लैंग्वेज में अपनी माँ को बुलाता है, गा गा गा, उससे कुछ खाना मंगा कर कि कुछ खाना ले आओ खाने के लिए। Gao call ah she screamed back derisively, और उसकी माँ स्क्रीम्ड चीखती हैं बैक वापस में, कैसे, डराइसिवली का मतलब मजाक बनाते हुए। But he kept calling plaintively, लेकिन वो अपनी माँ को बुलाता रहता है दर्द भरी आवाज़ में। एंड आफ्टर ए मिनट, और एक मिनट के बाद, और सो या कुछ समय के बाद, ही अटर्ड ए जॉयफुल स्क्रीम, वो तेज़ी से खुशी के मारे चिल्लाता है। His mother had picked up a piece of fish, क्योंकि उसकी माँ मछली का एक टुकड़ा ला चुकी थी, and was flying across to him with it, और उस टुकड़े को अपनी चोंच में दबाकर उसकी तरफ उड़ के आ रही थी। ही लीन्ड आउट, तभी वो बाहर की तरफ झांकता है। तो यहाँ तक आपने देखा क्या हुआ, वो अपने माता पिता को ये दिखाने का प्रयास कर रहा है कि मुझे कुछ खाने के लिए दे दीजिए, लेकिन उस पर कोई भी ध्यान नहीं दे रहा। उसकी माँ उसको एक बार फिश दिखाती भी हैं और उसकी तरफ आती हैं, और वो उसको देखकर पागल सा हो जाता है और बाहर की तरफ लीन करता है, मतलब झांकता है, बाहर की तरफ जाता है। अब देखिए आगे, ईगरली उत्सुक होकर, और tapping the rock with his feet, और वो खुशी के मारे अपने पैर से पत्थर को टैप करने लगता है, ठोकने लगता है। <clears throat> Trying to get nearer to her और अपनी माँ के पास जाने का प्रयास करता है। As she flew as she flew across क्योंकि उसकी माँ उसकी तरफ आ रही थी। बट लेकिन एंड अपोजिट टू हिम जब उसकी माँ बिल्कुल उसके सामने थी she halted वो रुक जाती हैं। हर विंग्स मोशनलेस उनके पंख मोशनलेस हो जाते हैं, गतिहीन हो जाते हैं। द पीस ऑफ फिश मछली का टुकड़ा इन हर बीक जो उनकी चोंच में है माँ की ऑलमोस्ट वो लगभग लगभग within reach of his beak seagull की चोंच से लगभग लगभग पहुँच में ही था। He waited a moment in surprise उसने इंतज़ार किया एक क्षण के लिए सरप्राइज में और वॉन्डरिंग और वो आश्चर्य हो गया कि why she did not come nearer कि मेरी माँ मेरे पास क्यों नहीं आई। एंड then और उसके बाद मैडेंड बाई हंगर वो भूख के मारे एकदम पगला गया। <clears throat> He dived at the fish उसने मछली की तरफ छलांग लगा दी विद अ लाउड स्क्रीम तेज़ चीख के साथ। ही फेल आउटवर्ड्स वो बाहर की तरफ गिरा एंड डाउनवर्ड्स इनटू स्पेस उस आकाश में, उस खाली जगह में। <clears throat> देन ए मॉन्स्ट्रस टेरर यहाँ ये मॉन्स्ट्रस एक एडजेक्टिव है और मॉन्स्ट्रस माने राक्षसी, यहाँ इसका मतलब है एक भयानक एक भयानक डर सीज्ड हिम उसको घेर लेता है and his heart stood still और उसका जो हृदय है वो थम जाता है। ही could hear nothing उसको कुछ भी सुनाई नहीं देता but it only lasted a minute लेकिन ये सब लास्टेड चला ए मिनट ओनली एक मिनट। द नेक्स्ट मोमेंट और अगले ही क्षण he felt his wings spread outwards उसको महसूस हुआ कि उसके जो विंग्स हैं, पंख हैं, वो बाहर की तरफ स्प्रेड हो गए हैं, फैल गए हैं। <clears throat> The wind rushed against his breast जो हवा थी वो उसके ब्रेस्ट में, छाती की तरफ लग रही थी आके, फीदर्स पंखों में, देन अंडर his stomach उसके पेट पर, एंड अगेंस्ट his wings उसके पंखों पर। He could feel the tips of the wings cutting through the air अब वो महसूस कर सकता था कि उसके जो पंख थे वो हवा को काट रहे थे। He was not falling headlong now और अब उसका, जैसे इंसान जब गिरता है तो सिर नीचे होता है, अब उसका सिर नीचे की तरफ नहीं था। He was soaring gradually downwards and outwards अब वो धीरे धीरे नीचे की तरफ और बाहर की तरफ जा रहा था। He was no longer afraid वो बिल्कुल भी डरा हुआ नहीं था। He just felt a bit dizzy बस थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील कर रहा था, डिजी फील कर रहा था। Then he flapped his wings once फिर उसने अपने पंखों को एक बार फड़फड़ाया। एंड ही सोआर्ड अपवर्ड्स ऊपर की तरफ उड़ते हुए, गा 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 चिल्लाते हुए, और गाओ कॉल आ हिज मदर उसके बाद उसकी माँ भी पीछे से चिल्लाई, क्या? गाओ कॉल आ। तो यहाँ आपने देखा क्या हुआ कि वो अपने उड़ने का प्रयास करता है और धीरे धीरे उसका डर खत्म हो जाता है और वो उड़ना स्टार्ट हो जाता है।
उसकी माँ गाँव कॉल आ चिल्लाती हुई पीछे की तरफ आती है। Her wings making a loud noise. उसकी माँ के जो पंख थे वो तेज आवाज़ करते हैं। He answered her with another scream. वो अपनी माँ माँ को उत्तर देता है एक और चीख के साथ। Then his father flew over him screaming. फिर उसके पिताजी भी पीछे से चिल्लाते हुए आ जाते हैं। और he saw his two brothers and his sister flying around him. उसने देखा कि उसके दोनों भाई और उसकी बहन वो भी पीछे उड़ते हुए आ रहे थे। Curvating and banking and soaring and diving. Curve लेते हुए, किनारे की तरफ जाते हुए, छलांग लगाते हुए और हॉर्स की तरह, घोड़े की तरह छलांग लगाते हुए। Then he completely forgot, और फिर वो बिल्कुल भूल गया कि he had not always been able to fly, कि एक समय वो भी था जब वो उड़ नहीं सकता था। एंड कमांडेड हिमसेल्फ, तभी उसने अपने आप को कमांड किया, आदेश दिया, ऑर्डर दिया, टू डाइव, छलांग लगाने के लिए, and soar and and curve shrieking shrilly, और अपने आप को चीख चीखते हुए, चिल्लाते हुए। He was near the sea now, अब वो समुद्र के पास था। flying स्ट्रेट ओवर it, उस समुद्र के सीधे सीधे ऊपर तैर रहा था, उड़ रहा था। Facing straight out over the ocean, अपना फेस करके चेहरा किस तरफ, उस ओशियन के ऊपर, सागर के ऊपर। He saw a vast green sea beneath him, उसने अपने नीचे एक विशाल समुद्र देखा, हरा समुद्र देखा। With little ridges moving over it, जिसके ऊपर थोड़े थोड़े रिजेज मूव कर रहे थे। And he turned his beak sideways and cawed amusedly, और उसने अपनी बीक को, अपनी चोंच को साइड में किया और प्रसन्न होते हुए आगे उड़ने लगा। His parents and his brothers and his sister and had landed on his green flooring ahead of him. तभी उसके माता पिता, भाई बहन सभी उस समुद्र के ग्रीन फ्लोर पर लैंड किया उसके सामने। और they were beckoning to him, वे उसको डांट रहे थे, चिल्ला रहे थे, कॉलिंग श्रिली, चीख कर बुला रहे थे। तो तभी वो गया और ही ड्रॉप्ड his legs, उसने अपने पैरों को रखा, टू स्टैंड, खड़े होने के लिए, ऑन the green सी, हरे समुद्र पर। His legs sank into it, लेकिन उसके पैर उसके अंदर डूब गए। सैंक माने डूबना, सिंक की second form. He screamed with fright, वो डर के मारे चिल्लाया। एंड अटेम्प्टेड, उसने प्रयास किया, to rise again flapping their wings, अपने पंखों को फड़फड़ाकर खड़े होने के लिए, अपने पंखों को फड़फड़ाकर खड़े होने के लिए। बट he was tired, लेकिन वो थक चुका था। एंड वीक, और वो कमज़ोर था, विद हंगर, भूख के मारे। And he could not rise, और वो उठ नहीं सका। एग्जॉस्टेड, वो काफ़ी परेशान हो गया था। अच्छा, एग्जॉस्टेड किसकी वजह से हुआ था?
With by strange exercise, उस अजीब एक्सरसाइज की वजह से। His feet sank into the green sea, उसके पैर उस ग्रीन सी में डूब गए। And then his belly touched it, जैसे वो डूबने लगा तभी उसका बैली, उसका पेट उस समुद्र को छुआ। And he sank no farther, अब वो आगे बिल्कुल भी नहीं डूबा। और he was floating on it, अब वो समुद्र के ऊपर फ्लोट करने लगा, तैरने लगा। And around him his family was screaming, उसके चारों तरफ उसकी फैमिली चीख रही थी, प्रेजिंग हिम, उसकी प्रशंसा कर रही थी। And their beaks were offering him, और उन फैमिली वालों की जो चोंच थी वो अपनी चोंच में दबाकर उसको ऑफर कर रहे थे, दे रहे थे क्या? Scraps of dog fish. Scraps माने होता है पीसेस, टुकड़े, डॉग फिश के टुकड़ों को। He had made his first flight, और इस तरीके से उसने अपनी पहली उड़ान को उड़ा। तो इस स्टोरी में आपने देखा स्टार्टिंग से कि एक यंग सीगुल था जिसको उड़ने से डर लगता था, उसके भाई बहन पहले ही उड़ चुके। अब हर पेरेंट्स चाहता है कि हमारे हर बच्चे सीखें, तो उसके पेरेंट्स उसको डांटते हैं, चीखते हैं, क्योंकि वो चट्टान पर खड़ा हुआ है, अगर वो उड़ेगा नहीं तो कुछ खा ही नहीं पाएगा, है ना, मछली वगैरह नहीं, अपना शिकार विकार नहीं कर पाएगा। तो इसलिए उसके पेरेंट्स उसको डांटते हैं और उसको बोलते हैं कि तो उड़ नहीं तो भूखा मर जाएगा। उसके बाद वो प्रयास करता है और at the end he had made his first flight, वो अपनी पहली उड़ान को उड़ता है <clears throat> उड़ता है और अच्छे से।